प्रभाव नहीं पड़ा है यहां धान की खरिद्धारी बहुत दीमा चल रहा है यहां एक टाली तौनते हैं 15-20 दिन से चक्कर लगा रहे हर करेके इंदरों कर कोई परभाव नहीं पड़ रहा है यहां रूट पर अंदर टालिया लेने रहे हैं रूट पर विताना पड़ रहा हम लोगों को शुबा टाली ट्रक्टर को रिखाते हुए यहां रात भर ठंडे के मौसल में बहुत पंदरा दिन से चक्कर लगा रहे हैं यहां नंबर लगाने को बोलते तो आज नंबर लगा तो 400 नंबर मिला एक दिन नंबर लगाए तो उल्डिस्ट गाए हो गई बो लोग गए थे वहां रचुलपूर वहां पर एक केंद्र वहां पर कोई रिस्पॉंस नहीं है चिंतावरा गए तो वहां भी कोई रिस्पॉंस नहीं मिला फिर उसके बाद हम अपना धान याप लेकर आए और कल सुबा से आंखड़े हैं और आज दूसरी मीटिंग हम पहु है और दो मार्टिंग इस्पेक्टर की वृद्ध एडवर्स इंट्री भी दी गई है तो खरीद अब चुकि राइस मिलर्स तयार हो गए तो मुझे आसा है कि दो चार दिन में चीजें स्मूत होंगी और खरीद सामान रूप से तो जब जब चीजें ऐसी थी कि करनचारियो करनों की रृताल थी, को अपरटिव की हाटाल थी, गढगान की राइस मिलर्स की प्रदेश भ्यापी हाटाल थी, तो वो सारी चीजें बीएघ ब crusty में होती भी हैं पर इसके बाद जब हल होती हैं तो उसके उसको फिर कोशीष कियाता है कि किसानों की अधान है उसको लोग करीदेंगा